प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मां हीराबेन नहीं रही। सौ साल की आयु में आज सुबह यानी 30 दिसंबर को उनका निधन हो गया। अहमदाबाद में सुबह नौ बजकर चालीस मिनट पर नरेंद्र मोदी और उनके भाइयों ने अपनी मां को मुखाग्नि दी। उनकी मां को गुजरात में प्यार से heeraba कहते थे। वहीं खुद प्रधानमंत्री मोदी मां के लिए अनेक संज्ञा देते थे। मां heeraba से वे कितना प्यार करते थे और उन्हें अपनी जिंदगी में कितना अहम मानते थे, ये किसी से नहीं छुपा। उन्होंने घर भले ही छोटी उम्र में छोड़ दिया, लेकिन मां के स्नेह और दुलार से दूर नहीं हुए। आज तक ऐसा कोई खास मौका नहीं गया जब मोदी ने मां का आशीर्वाद ना लिया हो। अब उनकी मां नहीं रही, लेकिन उनके किस्से आगे भी हर कोई सुनेगा। मां के बारे में खुद प्रधानमंत्री मोदी ने बहुत सी बातें विभिन्न मौकों पर बताई तो कुछ उनके भाइयों ने सुनाई। ऐसे ही कुछ किस्से आज हम आपके साथ साझा करेंगे। इसी साल 18 जून 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मां के नाम अपने ब्लॉग में लिखा था, मेरी मां की ईश्वर में अगाध आस्था रही, लेकिन साथ ही वे अंधविश्वासों से दूर रही और हमें भी वही गुण सिखाए। जब हमारे पिताजी सुबह चार बजे ही काम पर निकल जाते थे, तब माँ कई काम सुबह ही निपटा देती थी। अनाज पीसने से लेकर चावल दाल छानने तक माँ के पास कोई सहारा नहीं था। वे अकेले ही ये सब करती थी। माँ के बारे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आगे कहा, जब हमारे पिताजी नहीं रहे तब हमारी और माँ की मुश्किलें बढ़ गई। हमारी आर्थिक स्थिति खराब थी। घर का खर्च चलाने के लिए माँ कुछ घरों में बर्तन मांजा करती थी। अतिरिक्त कमाई के लिए वे चरखा चलाती, सूत कातती, मगर कभी किसी से उधार नहीं मांगती थी। हमारा घर कच्चा था। मॉनसून हमारे मिट्टी के घर के लिए मुसीबत बनकर आता था। बरसात के दिनों हमारी छत टपकती थी और घर में पानी भर जाता था। माँ बारिश के पानी को इकट्ठा करने के लिए लीकेज के नीचे बर्तन रख देती थी। आप सोचिए, माँ छत से टपकते पानी तक का भी इस्तेमाल कर लेती थी। जल संरक्षण का इससे बड़ा उदाहरण और क्या हो सकता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मां के एक रुमाल वाली बात भी बताई। उन्होंने अपने ब्लॉग में लिखा, मैं जब भी उनसे मिलने गांधीनगर जाता तो वे मुझे अपने हाथों से मिठाई खिलाती और एक छोटे बच्चे की दुलारी मां की तरह वे एक रुमाल निकालती और मेरा खाना खत्म करने के बाद मेरे चेहरे को पोंछती। वे हमेशा अपनी साड़ी में एक रुमाल या छोटा तौलिया लपेट कर रखती ताकि अपने बच्चों का मुंह पोंछ सके।
वे बिस्तर पर भी धूल का एक कण बर्दाश्त नहीं करती थी। हमारी मां की शादी 15-16 साल की उम्र में हो गई थी। शादी के बाद वे बडनगर में रहने लगी थी। आर्थिक तंगी और पारिवारिक वजहों से वे तो पढ़ाई नहीं कर सकी, लेकिन वे चाहती थी कि उनके सभी बच्चे पढ़ाई करें। नरेंद्र भाई मोदी ने सातवीं तक की पढ़ाई बडनगर के ही सरकारी स्कूल में की। उनके पास पहनने को एक ही ड्रेस थी। जब वो ड्रेस फट जाती तो माँ किसी और रंग के कपड़े का अस्तर लगाकर उसे सिल देती थी। फीस के लिए भी उन्होंने किसी से पैसे उधार लिए। हर बार वे कुछ ज़्यादा काम करके स्कूल की फीस चुकाती रही। इसी तरह हमारी पढ़ाई पूरी हुई। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की माता हमारे बीच नहीं रही। सभी जानते हैं कि मां को खोना दुनिया का सबसे बड़ा दुख होता है और ईश्वर इस दुख को सहने की प्रधानमंत्री और उनके पूरे परिवार को शक्ति प्रदान करें।